जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit पे। दोस्तों, जिस तरह से यहाँ पे उत्तर प्रदेश में यूपी SSSC है, उसी तरह से दिल्ली में यहाँ पे DSSSB है, जो विभिन्न एग्जाम कंडक्ट कराता है। इसके थ्रू बहुत सी पोस्टें आती हैं। जैसे यहाँ पे देखिए TGT, PGT and other various post recruitment 2022। यहाँ पे आप अभी फॉर्म चालू है 28 जुलाई 2022 से, लास्ट डेट इसकी 27 अगस्त 2022 है। आप यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सी पोस्टें मिल जाएंगी, हाई स्कूल से लेकर यहाँ पे PG तक, BEd तक की जो है पोस्टें आपको मिलेंगी। आप अपने हिसाब से देख के यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में ये देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन इसका कैसे किया जाता है, क्योंकि इसे यहाँ पे होता है कि एक बार आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो दोबारा आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता, उसी के थ्रू आप फॉर्म अप्लाई कर लेते हैं। उसी तरह वहाँ पे भी DSSSB में भी होता है। तो चलिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके हम दिखाते हैं। यदि आप रजिस्ट्रेशन किए रहेंगे तो आपको लॉगिन करना होगा, और नहीं किए हैं तो आप जो है रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा click to sign in, click to new registration. यदि आप पहली बार कोई फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हैं तो आप यहाँ पे क्लिक here to sign पे करेंगे। पासवर्ड आपको नहीं पता तो आप यहाँ से फॉरगॉट पासवर्ड कर सकते हैं। मैं आपको सारा प्रोसेस बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ नया रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। तो क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पे कह रहा only for those applicant who have not registered on the OARS portal earlier. ये वही लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे जो इस पर पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं। अब OARS क्या है, यहाँ पर दिए ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम, यानी जो इस पर पहली बार रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं किए हैं वो इस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। जो इसके पहले रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं उन्हें यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, और करेंगे तब भी यहाँ पे लेगा नहीं। देखिए यहाँ पे दे रहा है instruction for candidate, in case roll number of class 10th in alpha numeric then use only numeric character. अगर आपका रोल नंबर अल्फा न्यूमेरिक में है, जैसे यहाँ पे दे रहा है कि 1 2 गिनती है, उसके बाद आपका ABCD यहाँ पे दिया हुआ है, फिर गिनती दिया हुआ है, तो आपको सिर्फ यहाँ पे जितनी न्यूमेरिक वैल्यू है इसी को लेना है। जैसा कि यहाँ पे देखिए 12 फिर 02 और 04 लिया गया है। आपको यदि और एक एग्जाम्पल और दिया है, यदि आपके रोल नंबर में आगे की 0 है तो 0 को आपको हटा देना है, सिर्फ गिनती का लेना है, 0 आपको नहीं लेना है। तो इस तरह से अपना आपको यहाँ पे रोल नंबर यूज करना है। अब आते हैं यहाँ पर नीचे, candidate can apply various post after registration. After registration candidate is required to quote his registration number as login ID, यानी आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो लॉगिन ID होगा, और password for further accessing the online system, password जो आप बनाएंगे वो पासवर्ड रहेगा। यहाँ पे कोई रजिस्ट्रेशन नंबर आपको अलग से नहीं दिया जाता, जो आप अपना डिटेल फिल करते हैं वही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो जाता है। अभी मैं आपको दिखाएंगे। अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन में सबसे पहले आपको अपना नाम डालना है।
फिर से आपको दोबारा नाम डालना है। यहाँ पे आपको आगे नाम पर देखिए मिसेज कुमार, श्रीमती, डॉक्टर, प्रोफेसर, ये सब कुछ नहीं लगाना है। सिंपल अपना नाम यहाँ पे डाल देना है। नाम आपको हाई स्कूल की मार्कशीट के हिसाब से डालना है। फिर आपको यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालनी है, डेट ऑफ बर्थ दोबारा डालना है। फिर आपको रोल नंबर यहाँ पे हाई स्कूल का डालना है, फिर रोल नंबर आपको दोबारा डालना है। फिर उसके बाद यहाँ पे पासिंग ईयर आप किस ईयर में हाई स्कूल पास किए वो भी यहाँ पे दोबारा डाल देना है। दो बार आपको डालना है सारी चीज़ यहाँ पे। अब इसे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करने के लिए मिलेगा, मेल फीमेल आप जो हो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ से आपको फादर नेम दोबारा आपको डालना है, इस पर भी आपको कुछ नहीं लगाना है, श्रीमती। और फिर मदर्स नेम डालना है। शादीशुदा है तो यहाँ पे अपनी पत्नी का नाम भी आप डाल सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे छोड़ देंगे। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेना है और कह रहा है mobile number already exist और then registration will not be done. अगर आपका नंबर पहले से लगा है तो आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। ईमेल आईडी भी आपको यहाँ पे डाल लेनी है, ईमेल आईडी भी आपकी रजिस्टर्ड नहीं होनी चाहिए। फिर आपको यहाँ पे OTP आपको लेना है, इंटर ईमेल मोबाइल OTP और यहाँ पे ईमेल OTP, यानी आपको यहाँ पे दो स्टेप वेरिफिकेशन यहाँ पे कराया जा रहा है। आपको दोनों OTP यहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद आपको गेट OTP पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे जैसे ही OTP आ जाएगी, फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा आधार वेरिफिकेशन का। देखिए, for ensuring genuine of photo identity card which need to submitted by the candidate, यानी आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे सबमिट करना है। यदि आप अपना आधार कार्ड यहाँ पे डिटेल दे देते हैं तो आपको बाद में यहाँ पे अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप स्कैन कार्ड आपको अपलोड करने के लिए नहीं मांगा जाएगा यदि आप यहाँ पे आधार कार्ड दे देते हैं तो। अगर आप नो करेंगे तो फिर वहाँ पे अंदर जाएंगे तो आपको अपलोड करने के लिए मांगेगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बनाने का तरीका जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, तो उसी तरह यहाँ भी है, पासवर्ड बनाने का सेम तरीका है। आपको देखिए यहाँ पे दे रहा है, कम से कम आपका 8 करेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए, जिसमें से एक कैपिटल लेटर का अक्षर हो, एक स्मॉल लेटर में हो, ज़रूरी नहीं है एक ही हो, कम से कम हो। और उसके बाद एक आपका यहाँ पे डिजिट यानी 1 2 3 में हो, और स्पेशल करेक्टर भी यहाँ पे यूज होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर दिखा देता हूँ। फिलहाल तो यहाँ पे ये छुपा देगा, नीचे वाले में देखता हूँ शायद ले ले, यहाँ पे नहीं ले रहा, तो मैं यहाँ से नया पेज पे दिखाता हूँ आपको। जैसा कि मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ, कैपिटल A हम इस्तेमाल कर देते हैं, AAS, तो ये हो गया हमारा पास। @ ले लीजिए या हैज ले लीजिए, 1 2 3 4, इस तरह से करके आपको 8 करेक्टर के लेना। आप यदि आपका नाम कोई है तो आप यहाँ पे नाम का पहला अक्षर कैपिटल लेंगे, फिर स्मॉल ले लीजिए @ 123 या हैज 123, जो भी आप लेना चाहें यहाँ पे दिया हुआ है। हैज @ परसेंटेज डॉलर, ये सारे साइन आप यूज कर सकते हैं, एंड भी यूज कर सकते हैं। तो अपना सुविधा अनुसार जो भी यूज करना चाहें यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको आई यहाँ पे अंडरटेकिंग पे क्लिक करना है और प्रीव्यू पे क्लिक करके आपको पूरा फॉर्म चेक कर लेना है कि आप कहीं पे कोई भी गलती ना होनी चाहिए। पासवर्ड आपको यहाँ पे 2 बार टाइप करना है। उसके बाद फिर आप सबमिट करेंगे तो आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल के आप गेट OTP पे क्लिक करेंगे, आपके यहाँ पे दिखाई देगा 2 separate OTP have been sent to your email ID and mobile number, यानी आपके दो अलग अलग OTP चली गई हैं, आपके मोबाइल पे अलग गई होगी, ईमेल आईडी पे अलग गई है। दोनों को यहाँ पे आपको डाल देना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। यदि आपके ईमेल में OTP नहीं आता है तो आप इनबॉक्स की जगह पे आपको स्पैम में चेक कर लेना है, आपको स्पैम में भी OTP मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपकी ईमेल आईडी में OTP चला जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे डाल के सबमिट कर देंगे, आपको रजिस्ट्रेशन संख्या मिल जाएगी। अब आपको दिखाते हैं रजिस्ट्रेशन संख्या किस तरह से मिलती है। अब जब आपको रजिस्ट्रेशन संख्या मिल जाएगी तो फिर आपको वहीं चले आना है जहाँ से आपने रजिस्ट्रेशन किया था। फिर आपको क्लिक टू साइन इन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन संख्या आपको यहाँ पे इस तरह से मिलती है। रजिस्ट्रेशन संख्या आपको यहाँ पे कोई नई नहीं दी जाती है, जो आपका डिटेल रहता है वही रजिस्ट्रेशन संख्या रहती है। यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, रोल नंबर जो आपने डाला है वो डालेंगे, पासिंग ईयर डालेंगे। तो यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन संख्या होती है वो आपका DOB, roll number और पासिंग ईयर का सर्टिफिकेट, पासिंग ईयर, यहाँ पे ये तीनों चीज़ें मिल के यहाँ की रजिस्ट्रेशन संख्या बन जाती है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे, और पासवर्ड जो आप बनाते हैं वो यहाँ पे पासवर्ड हो जाता है। अब दोनों डाल के यहाँ पे हम साइन इन करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे देखिए लॉगिन कर लिया है। अब जब आप लॉगिन कर लेंगे तो यहाँ पे हो सकता है जब पहली बार आप लॉगिन करें तो यहाँ पे आपको मॉडिफाई का ऑप्शन हो। यदि पहले जैसे आप रजिस्टर्ड हैं तो दोबारा आप साइन करेंगे तो यहाँ से आपका ऑप्शन आएगा modify mobile number, email ID। Otherwise नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आता है तो आप उसे चेंज करना चाहें तो करें, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। या फिर ज़्यादा दिन से आप रजिस्ट्रेशन किए रहेंगे तो आपको वेरीफाई करने के लिए मांगेगा कि आपका नंबर और ईमेल आईडी सेम है या नहीं, तो आप वहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर ऑप्शन मिल के आता है अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन, अब इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन खुलेंगे, जितनी भी वैकेंसी यहाँ पे चल रही होंगी आपको सारी वैकेंसी यहाँ पे मिल जाएंगी। अब आप जिस भी वैकेंसी की अप्लाई करना चाहते हैं उसके आगे अप्लाई now पे क्लिक करेंगे, आपको अप्लाई करने का ऑप्शन खुल जाएगा।
दोस्तों बाकी का आगे का प्रोसेस हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो यहाँ तक आप कर लीजिए, उसके बाद हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ोटो साइन कैसे बनाना है, कैसे अपलोड करना है, नेक्स्ट वीडियो में आपको हम बताएंगे अच्छे से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।